एलन मस्क की जिन्दगी किसी सूपर हीरो से कम नहीं है, इसलिए उन्हें आरन मैन भी कहा जाता है टेकनोलोजी से उनका प्यार और कुछ नाय करने का जुनून उन्हें दुनिया की नामी किरामी हस्तियों से अला खड़ा करता है टेक्सुला और स्पेस एक्स के सीयो एलन मस्क पिछले हफ़ते अमेजोन के फाउंडर जेफ बेसोस को बचार कर दुनिया के सबसे अमीर सक्स बन गये है एलन मस्क की जिनगी से जुरी कुछ है इसी बात है जिससे आपको ये पता चलेगा कि कैसे एलन मस्क फर्स से अर्स की उचाईयों तक पहुँचे एलन मस्क कॉलेज के दिनों से हटी थे जो ठान ये उसे करना है रास्ते में चाहें हजार मुश्किल आए तो आईए जानते हैं एलन मस्क के बारे में 10 तोचक बाते नमबर बन एलन मस्क का जन मुश्क में प्रितोडिया दक्षिन अफरीका में हुआ था 17 साल की उम्री में वो कनाड़ा चले गया उनके पास तीन देशो दक्षिन अफरीका, कनाड़ा और अमेरिका की नागरिकता है अब तक उन्होंने 8 कमपनियों की शुरुआत की है टेक्सला, स्पेसेक्स, हाइपर लूप, ओपेनल, निूडालिंक, दा बोर्रिंग कमपनी, जीब टू, टेपल बच्पन से ही एलन मस्क को टेक्नोलोजी में काफी रूची थी मस्क ने सिर्फ 9 साल के उन्हों में ही पूरी अनकाइलोपीडिया भी टैनिका पड़ ले थी उन्होंने खुद ही कम्प्यूटर कोडिंग भी सीखी जब वो 12 साल के थे उन्होंने एक वीडियो गेम भी बनाया था जिसका नाम था ब्लाश्डर इस वीडियो गेम को उन्होंने 500 अस्टेलियन डॉलर में वेचा था नमबर 4, कहा जाता है कि एलन मस्क जब छोटे थे तो इस्कूल में उन्हें काफी सताया गया एक बार तो उन्हें उनके साथियों ने इतना पीटा की अस्पताल ले जाना पड़ा मस्क ने दब 15 साल के उम्र मार्शल आर्ट से और कुष्टी सिखी नमबर 5, कहा जाता है कि मार्वेल का सूपर हीरो आइरन मैन जिसका किरदार टोनी स्टोर्क ने निभाय था दरसल एलोन मस्क की जिंदगी पर अधारित है आर्टन मैन 2 में मस्क ने एक कैमियो भी किया है दसलेमसंस, बीग बैंक थियोरी और साउथ पार्क जैसी सिरीज में एलोन मस्क ने थोड़ी एक्टिंग भी किया है नमबर 6 मस्क ने युनिवर्सिटी ओफ एंसलवेनिया से ग्रिजुएशन किया है इसके बाद वो एनर्जी फिजिक्स में पीचडी करने के लिए वो इस्टैनफ़र युनिवर्सिटी भी गया हलाकि दो दिन बाद ही उन्होंने चीप टू कोर्परेशन लांच करने के लिए युनिवर्सिटी छोड़ दी नमबर 7 रोकेट बनाने वाली कमपनी स्पेसेक्स में मस्क मेजोरिटी रखते हैं और CEO भी हैं लेकिन कोई सैलरी नहीं लेते नमबर 8 टेक्सला के नतीजे खराब आने के बाद एलन मस्क ने एक बार उसे बेचने की भी सोची थे नमबर 9 अपने कॉलेज के दिनों में एलन मस्क को सिर्फ एक डॉलर तती दिन में अपना गुजारा करना पड़ा था वो दिन काफी मुस्किल थे नमबर 10 अलन मस्क के 6 बच्चे हैं और सभी के सभी लड़के हैं पहली पतनी से उनके 5 बच्चे हैं साल 2020 में उनकी कैनेडियन गफ्रेड सिंगल कलायर एलाइस पोचर से उनका एक बेटा हुआ जिसका नाम उनने XAE812 मस्क रखा उमीद है या जानकारी आपको अच्छे लगी होगी अगर अच्छे लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दे और हमने इंस्टाग्राम पर फॉलो करना ना भूले